कि जब भी किसी से मिलने उसके घर पहुंसते हैं तो महमान खाने में आपको कई तरह के सुनदर और बेहद अलग तरह की पईंटिंग लगी दिखाएती थी है अक्सर इन पेंटिंग को लगाने का मकसद घर की सुन्दरता को बढ़ाने का होता है लेकिन कई पेंटिंग ऐसी होती है जो मारे अंदर जग्यासा पैता कर देती है वैसे जब कभी आप किसी अमीर के घर में पहुंसते हैं कि घर में positive महल बनाए रखने के लिए वो ऐसी पेंटिंग लगाएं जिन्हें देख कर अच्छा महसूस हो सके वैसे आज हम यहां एक ऐसी ही लखी तस्वीर के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसे घर में लगाना बेहत शुब माना जाता है कहते हैं इस पेंटिंग को घर में लगाने से सुक सम्रिदी के कभी कमी नहीं होती दरिसल यहां हम बात कर रहे हैं साथ भागते घोडों की तस्वीर के बारे में जिसे घर में लगाना बेहत शुब माना जाता है साथ भागते घोडों की तस्वीर घर में लगाने से व्यापार और नौकरी में खुपता रखी मिलती है ये तरस्वीर दुर्भाग्य को सौपाग्य में बदल देती है इस तस्वीर को दक्षिन दिशा में लगाने से सबसे ज़ावा फायदा होता है इससे घर में सद्याव सकरात्मक बनी रहती है इस तस्वीर को घर के लेविंग रूम में दक्षिन दिशा वाली दिवार पर लगाना चाहिए इससे घर में सुक, शांती और सम्रिधी बनी रही इस बात का ध्यान रखें कि तस्वीर में दिख रहें घोडों का रंग सफेद होना चाहिए साथ ही इस तस्वीर को तरह तर मतब इस तरह से लगाएं कि जिससे घोडों का मुख घर के बहार की तरफ ना हो तस्वीर खरीते समय ये भी ध्यान रखें कि घोड़े आक्रोश में न दिख रहे हो इसके साथ ही घोड़ा एक दिश्य में भाग रहा हो तो देखा आपने कि किस तरह से क्या लोग क्यों लोग घर में साथ घोड़ों की पेंटिंग को लगाते हैं खैर अगर आपको भी घर में सकरात्मक महल बनाए रखना है तो साथ घोड़ों वाले पेंटिंग का घर की दिवार पर लगा सकते हैं ऐसी तमाम अलेटे सबरों को जाने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे नेक्सान स्प्रिश्वल